सुप्रभात बच्चों, Ascent Academy ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज का हमारा प्रकरण है पंचम पाठ वृक्षा। वृक्षा यानी पेड़। पेड़ों के बारे में बतलाया गया है। ये पेड़ों के बारे में एक कविता लिखी गई है। इसके रचयिता हैं डॉक्टर हर्षदेव माधव। हर्षदेव माधव। अब यह कविता, वने वने निवसंतो वृक्षाः, वनम वनम रचयन्ति वृक्षाः। वने वने यानी वन में वन में वन में वन में सप्तमी विभक्ति का बोध किया गया है। आपको मैंने राम शब्द पढ़ाए थे। राम शब्द के अंतर्गत हमने सप्तमी विभक्ति देखी थी जिसमें लिखा था रामे रामयो रामेशु, तो उसमें रामे लिखा था सप्तमी विभक्ति एक वचन में। वैसे ही वने यानी वन में, वने यानी वन में, निवसंतो वृक्षा, वन वन में यानी हर वन में, निवसंतो यानी निवास करते हैं या रहते हैं, वृक्षा यानी पेड़, बहुत सारे पेड़, वृक्षा आया है यहाँ पे तो बहुवचन का रूप है, बहुत सारे पेड़ रहते हैं वन में, हर वन में बहुत से पेड़ होते हैं। वनम वनम रचयंती वृक्षा, और वन वन को रचती है वृक्षा, रचती है या बनाती है वृक्षा। सभी वन वृक्ष मिलकर के ही वन की रचना करते हैं, तो इसलिए वनम वनम रचयंती वृक्षा, वन को वन को हर वन को रचयती वृक्षा, रचती है बनाती है वृक्षा, पेड़, पेड़ हर वन को बनाते हैं। जब बहुत सारे पेड़ बन होते हैं तो वो जंगल बन जाता है, वन यानी कि जंगल। जब बहुत सारे वन घने घने वृक्ष होते हैं तो वो क्या कहलाता है? जंगल या वन या अरण्य। ठीक है, तो यहाँ पे वने वने निवसति वृक्षः, निवसतुम वृक्षः यानी कि वन में वन में रहते हैं पेड़। वनम वनम रचयंती वृक्षः, वन को वन को रचते हैं पेड़, वन को बनाते हैं पेड़। और उसी वन पे शाखा दोला सीना विहंगा, विहंग होते हैं पक्षी। तो शाखा दोला सीना विहंगा, शाखा यानी कि पेड़ की डाली, दोला यानी कि झूला। तो डाली को पेड़ की झूला, पेड़ का झूला मान करके वहां पर बैठते हैं विहंगा यानी पक्षी। उन वृक्षों पर पेड़ की डालियों पर दो, जो, दोला यानी कि झूला समझ करके वहां पक्षी बैठते हैं। ते किमपि गुजती कुंजंती वृक्षा, ते यानी वे सभी, जो विहंग है वे सभी, ते यानी वे सभी, किमपि यानी कुछ भी, कुजंती यानी गूंजते हैं, गुनगुनाते हैं, बोलते हैं, जैसे अपन मनुष्य बोलते हैं, वैसे ही पक्षी जो होते हैं, वो कुंजन करते हैं। तो कुजंती यानी कि कुंजन करते हैं। वृक्षा उस वृक्ष पे बैठ करके जो कि वो वृक्ष की शाखा को वो क्या मानते हैं? झूले के समान मानते हैं। कौन मानते हैं? विहंगा यानी पक्षी। वे वृक्ष की डाली पर बैठ करके झूले के समान मानते हैं और उस पर बैठ करके कुछ न कुछ गुंजन करते रहते हैं। तो कवि कवि ने अपने भावों को इस कविता के माध्यम से दर्शाया है कि वनों में वृक्ष रहते हैं और वृक्षों से ही वन की रचना होती है और वहाँ पर पक्षी बैठते हैं, शाखा पर बैठते हैं और उस शाखा को झूला मान करके वहाँ बैठते हैं और कुछ न कुछ वहाँ पे गुंजन, कुंजन करते रहते हैं। वहीं पे पिबंती वनम जलम संततम। पिबंती यानी पीते हैं, पवनम यानी हवा भी खाते हैं, जलम संततम। साधु जना इव सर्वे वृक्षः। साधु जना यानी साधु के समान, साधु जन इव यानी के समान, साधु जन के समान सभी वृक्षा, सर्वे यानी सभी, वृक्षा यानी वृक्ष। पिबंती पवनम जलम संततम, जल को पीते हैं और हवा खाते हैं। वहाँ पे सभी वन साधु जना, साधु के समान मतलब साधु जो लोग होते हैं वो जितना उनको चाहिए पानी या जल मतलब पानी या भोजन जितना उनको चाहिए वो उतना ही लेते हैं, अधिक न, ग्रहण नहीं करते। जितनी उनकी कैपेसिटी होती है खाने की वो उतना ही करते हैं, इकट्ठा नहीं करते और अपने पास भी नहीं रखते। जितना उनको खाना होता है उतना ही खाते हैं और उतना ही ग्रहण करते हैं। तो वैसे ही वृक्ष भी साधु के समान जितना उनको पानी पीना होता है, जितना हवा उनको चाहिए होती है, वो उतना ही ग्रहण करते हैं। स्पृशंति पादे पाताल च नभ सिरसु वहंती वृक्षा। अब वृक्षा से देखेंगे कि वृक्ष के जो पेड़ होते हैं, वृक्षा यानी कि पेड़, पेड़ को स्पृशंति यानी स्पर्श करना, पादे यानी पैर, पेड़ के जो पैर है, पैर यानी कि जो उनकी जड़ें होती है, ये पेड़ है, इसकी जो जड़ें हैं, जो पेड़ की पैर है, जो उसकी जड़ें हैं, वो क्या है? पाताले, पातालम च, वो क्या है? पाताल में, धरती के अंदर है। नभ सिरसु वहंती वृक्षा, और उसका सिर नभ में आकाश की ओर वहन करता है। मतलब वृक्ष के जो पैर हैं वो पाताल में स्पर्श करते हैं और जो उसका सिर है वो नभ को स्पर्श करता है। सिर यानी पेड़ की जो ऊपर वाली टहनियाँ होती है, पत्ते होते हैं, वो सभी आकाश की तरफ़ होते हैं और जो वृक्ष की जड़ें होती हैं वो पाताल की तरफ़ होती है। ये वृक्ष के बारे में कवि ने अपने विचार व्यक्त किए हैं अपनी कविता के माध्यम से। अब आगे देखेंगे। प्रयोद दर्पणे स्वप्रतिबिंब प्रतिबिंब कौतुके पश्यति पश्यन्ति वृक्षाः। वृक्षाः यानी कि पेड़, कौतुके यानी कौतुकेन यानी आश्चर्य के द्वारा, पश्यन्ति यानी देखती है। प्रयोदर्पण प्रयोदर्पण यानी कि जल रूपी दर्पण में स्व प्रतिबिंब यानी अपना प्रतिबिंब या अपनी छाया। वृक्ष आश्चर्य से प्रयोदर्पण यानी जल की रूप में, जल की दर्पण में खुद की परछाई देखते हैं, खुद का प्रतिबिंब देखते हैं। अगला, प्रसार्य स्वछाया संतरणम कुर्वन्ति सत्कार सत्कारम वृक्षः। वृक्षः यानी जो पेड़ होते हैं वो प्रसार्य यानी फैलाते हैं, स्वछाया अपनी छाया या अपना पेड़ फैला करके सत्कर्णम यानी कि बिस्तर के रूप में फैलाते हैं, अपनी छाया को बिस्तर के रूप में फैलाते हैं। प्रसार्य यानी फैलाना, संतरणम यानी बिस्तर के रूप में, स्वछाया यानी अपनी छाया, तो अपनी छाया वो बिस्तर के रूप में फैलाते हैं और सत्कार कुर्वन्ति, जो राहगीर होते हैं उस राह में आए वाले आने वाले व्यक्ति हैं उनका सत्कार करते हैं। जो ये वृक्ष होते हैं वो अपनी छाया फैला करके जो भी राहगीर है उनका सत्कार करते हैं, उनको छाया प्रदान करते हैं। ऐसी डॉक्टर हर्ष देव माधव के द्वारा लिखी गई कविता है। इसको वापस देखेंगे। वने वने निवसंती वृक्षा वनम वनम रचंती वृक्षा। वन में वन में वृक्ष होते हैं, निवास करते हैं और वन वन में ही वृक्ष की रचना होती है। शाखा दोला सीना विहंगा ते किमपि कुंजंती वृक्षा। वे वृक्ष पर की शाखा को झूले के समान मान करके वहाँ पर पक्षी रहते हैं और कुछ न कुछ कुंजन करते हैं। पिबंती पवनम जलम संततम साधु जना इव सर्वे वृक्षा। और वे सभी वृक्ष साधु के समान, साधु जना इव यानी साधु लोगों के समान सभी वृक्ष अपना जल पीते हैं और हवा खाते हैं।
स्पृशन्ति पादै पाताल, पातालम च नभ शिरसु वहंती वृक्षा। और जो पेड़ के पैर होते हैं, पादे यानी पैर होते हैं, वो स्पर्श करते हैं पाताल को, यानी धरती को स्पर्श करते हैं। और जो वृक्ष का सिर होता है, वह आकाश में वहन करता है, आकाश की तरफ़ रहता है। प्रयोदर्पण स्व प्रतिबिंब कौतुकेन पश्यन्ति वृक्षाः। जो वृक्ष होते हैं, वो आश्चर्य से, कौतुकेन यानी आश्चर्य से प्रयोदर्पण यानी कि जल की छाया में स्वयं का प्रतिबिंब देखते हैं, पश्यन्ति यानी देखते हैं। प्रसार्य स्वछाया सत्करणम कुर्वन्ति सत्कार वृक्षा। जो वृक्ष होते हैं, वो अपनी छाया फैला करके, बिस्तर के समान फैला करके लोगों का सत्कार करते हैं, आदर करते हैं। ये तो डॉक्टर हर्षदेव माधव के द्वारा लिखी गई कविता है। अब आपका होमवर्क है, शब्दार्थ करने हैं। क्वेश्चन नंबर एक से लेकर छह तक आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। धन्यवाद।